Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम Back Neck design बनाएंगे। तो उसे हम बोट नेक में और पोटली बटन से बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए हमने इसको फैब्रिक को लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों को कट कर लिया है। तो एक बार हम इसका मेज़रमेंट देख लेते हैं कि ये किस साइज़ का blouse बना रहे हैं, तो कितना मेज़रमेंट हमें इसका लेना है। तो देखिए, जो टोटल लेंथ है वो हमें थर्टीन इंच की रखनी है, वन इंच प्लस किया फोर्टीन इंच लेना है। शोल्डर का हाफ लेना है सेवन इंच, आर्मोल लेना है six point five inch, chest का फोर्थ पार्ट आएगा थर्टी फोर का फोर्थ पार्ट होगा एट पॉइंट फाइव इंच और टू इंच मार्जिन के लिए। वेस्ट है हमारी थर्टी, उसका फोर्थ पार्ट होगा seven point five inch, two inch margin के लिए, वन इंच बैक टक्स के लिए। अभी यहाँ पे नेक की विड्थ हम फोर इंच रखेंगे। नेक की लेंथ हमको टेन पॉइंट फाइव इंच रखनी है और यहाँ पर एक बॉक्स बनाकर इसमें हमें राउंड शेप ड्रॉ करना है। अभी हम मेन फैब्रिक को कट करेंगे। जैसे हमने राउंड नेक को कट किया ना लाइनिंग पर, वैसे ही हमें मेन फैब्रिक पर भी कट कर देना है इसको। तो नेक को कट कर दिया। अब मेन फैब्रिक को राइट साइड पर रखेंगे और उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए हमें नेक को स्टिच करना है। नेक को स्टिच किया, साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है और पूरे ही नेक पर कट लगाना है। कट लगाने के बाद एक स्टिच हम लाइनिंग फैब्रिक पर करेंगे। साइड से एक स्टिच करेंगे इस पर। बाकी साइड से भी स्टिच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है।
ये देखिए स्टिच कर लिया। अभी हमें इसके ऊपर एक और बॉडी कट करनी है मैन फैब्रिक की। ओके, तो पूरा एज it is हमने इसको कट किया। थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी ले सकते हैं जिसे हम बाद में कट करेंगे। इसको इस तरीके से फोल्ड किया। यहाँ पर नेक की विड्थ हम फोर इंच रखेंगे, नेक की लेंथ हमें थ्री इंच रखनी है। एक बॉक्स बनाएंगे, इसमें हमें राउंड शेप ड्रॉ करते हुए कट कर लेना है। अब इसे देखिए हम जो हमारा बैक पार्ट है उसके ऊपर रखेंगे। तो शोल्डर को एडजस्ट करते हुए रखना है, शोल्डर हमारे बराबर आने चाहिए। और ये जो ऊपर वाला जो नेट है उसके शोल्डर अभी थोड़े कम आएंगे क्योंकि नेक को हमने स्टिच नहीं किया है। यहाँ पे हमें पिनअप कर लेना है। नीचे के साइड से एक्स्ट्रा कट कर दिया है। अभी देखिए यहाँ पर हम पिनअप करेंगे इसको और यहाँ पे मार्किंग करेंगे। तो सेंटर से, ये सेंटर है, सेंटर से हमें यहाँ पर मार्किंग करनी है 2.5 इंच पर। 2.5 इंच पे मार्किंग की, यहाँ पर हमें लेना है 2.5 इंच और यहाँ पे इन दोनों को इस तरह से शेप देकर हमें इस तरह से मिला देना है। तो हमने इसको मिला दिया, शेप दे दिया है इसका। अभी हम इसको कट करेंगे। तो जब हम इसे कट करेंगे तो आपको ध्यान से कट करना है, नीचे वाला फैब्रिक को कट नहीं करना। हमने सिर्फ जो ऊपर नेट फैब्रिक रखा है सिर्फ उसी को हम कट करेंगे। तो आपको बहुत ही ध्यान से कट करना है इसको। और देखिए नीचे के साइड जब हम इसको कट करेंगे ना तो एक कॉर्नर टाइप का बनना चाहिए। अगर आपका कॉर्नर नहीं बन रहा तो आप नीचे के साइड से थ्री इंच भी ले सकते हैं। साइड का भी जितना भी एक्स्ट्रा है उसको कट करेंगे। यहाँ पे हाफ हाफ इंच की मार्किंग कर दी है। यहाँ से हम पोटली बटन्स लगाना स्टार्ट करेंगे। तो पहले हम इसकी पोटली बटन्स बना लेते हैं। तो पोटली बटन्स बनाने के लिए हमें यहाँ पे थर्माकोल की बॉल्स ली हैं और यहाँ पे 1.5 इंच के स्क्वायर पीसेस लिए हैं। इस तरह से थर्माकोल की बॉल्स को सेंटर पर रखना है और इस तरह से धागे से इसको फोल्ड करना है। ये देखिए, तो इस तरह से हमारी पोटली बटन्स बन जाएंगी। ये देखिए इस तरीके से सभी पोटली बटन्स बनाएंगे। अभी हमें पोटली बटन्स को स्टिच करना है। तो ये थर्माकोल की बॉल्स हैं, तो इन्हें हम इजीली डबल फुट से भी स्टिच कर सकते हैं, है ना। तो मैं इसको डबल फुट से ही स्टिच कर रही हूँ। अगर आपसे डबल फुट से नहीं हो रहा तो आप सिंगल फुट भी यूज़ कर सकते हैं। तो पूरी पोटली बटन्स को हमें वन वन इंच की दूरी पर स्टिच करना है।
ये देखिए स्टिच कर लिया। साइड का जितना भी एक्स्ट्रा है उसको हम कट करेंगे। कट करने के बाद क्रॉस में हम एक पट्टी को कट करेंगे और सिंगल करते हुए हमें नेक पर स्टिच कर देना है। कट लगाएँगे पूरे ही नेक पर। एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे। अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच कर देना है। ये देखिए तो हमने इसको स्टिच कर दिया है। अभी हमें जो ऊपर राउंड नेक है उसको भी स्टिच करना है। तो नेट फैब्रिक की क्रॉस में पट्टी कट की है, लाइनिंग डबल करते हुए हमें इसे स्टिच करना है। आप चाहें तो लाइनिंग फैब्रिक की भी लगा सकते हैं। ये देखिए इसके ऊपर से एक स्टिच कर देनी है और इसको फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। अब देखिए हमें इस पर आयरन करना है। तो आयरन आप कैसे करेंगे, नेट फैब्रिक के ऊपर कॉटन का एक फैब्रिक रखिएगा और फिर आप उसको आयरन करिएगा, वरना आपका ये जो फैब्रिक है नेट फैब्रिक वो उसमें लग भी सकता है, ठीक है। तो इसलिए हमको कॉटन फैब्रिक रखकर इस पर आयरन करनी है। अब इसको हमें अच्छे से सेट कर लेना है। जब आप आयरन कर देंगे ना तो ये अच्छे से सेट हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से। अब इसे हमें स्टिच करना है।
इसी तरीके से दूसरा जो शोल्डर है इसको भी स्टिच करेंगे। अभी हमें यहाँ पर बैक टक्स लगाना है। तो बैक टक्स की जो लेंथ रहेगी वो हम फोर इंच रखेंगे। दूसरे साइड भी सेम इसी तरीके से टक्स को लगा लेना है और नीचे के साइड पट्टी लगाएंगे। तो पट्टी की जो विड्थ रहेगी वो हम टू इंच की रखेंगे। तो हमने यहाँ पे टू इंच की पट्टी ली है, इसको फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो इस तरीके से हमारा बैक नेक कंप्लीट हो गया है। तो बहुत ही इजी है इसको बनाना, इजी तरीके से आप बना सकते हैं इसको। तो आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.